नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर पूनम जोशी, सह आचार्य संगीत वाद्य। आज हम आपका जो विषय ले रहे हैं वो है फंक्शंस ऑफ म्यूज़िक, यानी संगीत के कार्य। यानी संगीत हम जैसे जानते हैं कि संगीत का जो कार्य क्षेत्र है वो असीमित है। उसको हम थोड़े शब्दों में या किसी बहुत सीमित क्षेत्रों में नहीं बांट सकते। फिर भी हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि संगीत के क्या-क्या कार्य क्षेत्र हो सकते हैं और उसके क्या कार्य और उसकी क्या महत्वता है। जैसा कि आप जानते हैं कि मनुष्य जो है एक भावनाशील प्राणी है, उसके अंतर्गत के अंदर जो है अनेक अनेक भाव जो हैं विद्यमान रहते हैं और इन्हीं भावों की जो अभिव्यक्ति है उसको जब व्यक्ति अभिव्यक्त करता है तो उसका जो सबसे सशक्त माध्यम है वो है संगीत। रुदन व हास्य की प्रक्रिया प्राणी मात्र के अंदर व्याप्त रहती है और इन्हीं से प्रभावित होकर जब स्वर जब लय और ताल में बंधकर स्फुरित होते हैं तो उनका स्पर्श जो है वो सीधा हृदय से जाके लगता है और मनुष्य जो है वो भाव विभोर होकर तन्मय होकर झूमने लगता है। यहीं से हम देखते हैं कि संगीत का आविर्भाव होता है। संगीत जो है प्राकृतिक रूप से हमारे जीवन के साथ जुड़ा हुआ है। मानव समाज की कलात्मक उपलब्धियों और सांस्कृतिक परंपराओं का मूर्तिमान प्रतीक यदि कुछ है तो वो है संगीत। संगीत जो है वो भावनाओं की उत्कृष्ट कृति है तथा वो अमूर्त भावनाओं को मूर्त रूप देने का एक सशक्त माध्यम है। इस कारण हम देखते हैं कि मानव मात्र में नहीं बल्कि समूची जो सृष्टि है और प्रकृति के कण कण में हम कहेंगे कि संगीत जो है वो व्याप्त है। संगीत के इसी गहन व व्यापक प्रभाव के कारण ही कहा गया है love is God and God is music. अब जब हम देखते हैं कि हृदय की चित्कार जब लय, ताल और स्वर का सानिध्य प्राप्त करती है तो वो संगीत में रूपांतरित हो उठती है। जिस प्रकार कवि शब्दों के माध्यम से आत्मव्यक्ति करता है, उसी प्रकार संगीतज्ञ जो है वो स्वरों को लय व तालबद्ध करके स्वरों में उतार चढ़ाव, काकू भेद, वर्ण आदि सबका प्रयोग करके अपनी भावों की अभिव्यक्ति की अभिव्यंजना करता है।
अलग अलग विद्वानों ने संगीत को परिभाषित करते हुए बताया है। जैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के अनुसार संगीत ईश्वरी वाणी है। वो कहते हैं कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि विधाता ने हम लोगों में संगीत के सहयोग का ऐसा विधान कर लिया है कि उसके बिना ना तो हम जीवित रह सकते हैं और ना ही कोई काम कर सकते हैं। इसी तरह मैकाइवर कहते हैं कि संगीत का मानव जीवन से घनिष्ठ संबंध है। यह आंतरिक भावनाओं को प्रकट करने का सबल साधन है। तो श्री परांजपे के अनुसार संगीत जीवन के ताने बाने का वह धागा है जिसके अभाव में जीवन सत और चित्त का अंश होकर भी आनंद रहित नीरस प्रतीत होता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि ये सब कथन इसी बात की ओर इशारा करते हैं कि संगीत का मानव जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव है। संगीत जो है विभिन्न ध्वनियों को मिलाने वाली वह कला है जिसके द्वारा मनोभावों के प्रदर्शन में रोचकता, माधुर्य एवं सुंदरता आती है। संगीत कला भौतिक उत्कर्ष व यश के अलावा आध्यात्मिक सुख संतोष का भी सबल साधन मानी जाती है। और संगीत की परिभाषा केवल भारतीय गायन वादन तक ही नहीं, उसके अंतर्गत पशुओं की विभिन्न बोलियों, पक्षियों की चहचहाट, तो वायु की सनसनाहट आदि, ये भी इनको भी, इनमें भी एक प्रकार का संगीत है, तो इनको भी हम इसमें ही सम्मिलित कर सकते हैं। तो कहना चाहिए कि सृष्टि के स्वर्णिम विहान से लेकर प्रलय की काली संध्या तक संगीत का अस्तित्व जो है वो विद्यमान है। जीवन ग्रंथ के हम कोई भी प्रश्नों को पलटें तो कोई अध्याय हमें ऐसा नज़र नहीं आएगा कि जहाँ संगीत विद्यमान ना हो, क्योंकि जब एक युवा सृष्टा मानव जब जन्म लेते ही वो गीत सुनता है और जब उसकी मृत्यु होता है होती है तो तब भी वो एक गीत सुनते सुनते और एक राम नाम की सत्यता को सुनते सुनते वो उसका शरीर जो है वो एक शून्य में खो जाता है। इसीलिए कहा गया है, क्षिति जल पावक गन गगन समीरा, पंचभूत रहित यह अधम शरीरा। और इन्हीं पंच तत्वों से मिलकर ये मानव शरीर का निर्माण हुआ है। ये तत्व जो है, पंचभूत तत्व जो है, हमारे जीवन के आधार माने गए हैं और इनमें से यदि कोई भी एक कम होगा तो जीवन समाप्त माना जाता है। यही पांच जो है तत्व प्रकृति के आधार तत्व हैं। जड़ व चेतन की सृष्टि का अस्तित्व भी इन्हीं पर है और इन पंच तत्वों में संगीत जो है वो प्रचुर मात्रा में विद्यमान है। तो इसलिए यह क्या है, हम निसंदेह ये कह सकते हैं कि संगीत जो है वो सम, की जो संपूर्ण सृष्टि जो है वो संगीतमय ही है। इसीलिए संगीत का कार्य क्षेत्र जो है वो स्वतः ही असीमित और अनंत हो जाता है। तथापि हम कुछ बिंदुओं के आधार पर संगीत के कार्यों को देख सकते हैं कि भाई ये संगीत का मुख्य कार्य जो है ये है। तो उसमें हम जो सबसे पहले देखते हैं कि आत्म साक्षात्कार का मार्ग, कि जो पहला इसका है कि मानव जीवन की सार्थकता हम देखते हैं कि आत्म उपलब्धि में मानी जाती है, यानी मानव जीवन का परम लक्ष्य है आत्मलाभ, यानी परम ब्रह्म की प्राप्ति।
और इस संगीत हम जो देखते हैं वो एक मोक्ष प्राप्त करने का सबसे सबल साधन माना गया है। हमारे देखते हैं कि संगीत में ईश्वर से साक्षात्कार कराने की एक असीमित शक्ति निहित है। अब इसलिए हमारे प्राचीन ऋषि मुनियों को ने इस बात का अनुभव किया था और हमारे मीरा, सूर, तुलसी आदि, त्यागराज, हरिदास आदि अनेक अनेक ऐसे संत हुए जिन्होंने अपनी संगीत प्रधान भक्ति द्वारा ईश्वर को से वो एकाकार हुए। अब जब वो ईश्वर का भजन गाते गाते ये लोग ईश्वर की भक्ति में इस तरह से तल्लीन हो जाते थे कि आँखों से अश्रु बह रहे हैं, तो यही एक आत्म साक्षात्कार है। तो संगीत के द्वारा हम देखते हैं कि परम ब्रह्म की उपासना की स्थिति जो है वो प्राप्त होती है। अब वो जो ये आनंद जिसको कि ब्रह्मानंद सहोदर कहलाता है, तो संगीत के द्वारा स्वर तथा लय जो है मन को एकाग्र कर कर इनको अधिक तन्मय व तल्लीन बना देते हैं कि हृदय की समस्त वृत्तियाँ जो है वो तिरोभूत हो जाती हैं और व्यक्ति जो है वो अंतर्मुखी हो जाता है और मन जो है उसका पूर्ण रूप से ईश्वर में लीन हो जाता है। तो सबसे पहला तो हम देखते हैं कि संगीत की तरफ ये रहता है। इसलिए हम देखते हैं कि संगीत का मुख्य लक्ष्य खाली मनोरंजन ही नहीं बल्कि भवरंजन भी है, क्योंकि यह सांसारिक के लिए क्रियाकलापों से दूर मनुष्य को परमात्मा से एकाकार कराता है। इसलिए दार्शनिक प्लेटो ने कहा कि संगीत एक ऐसी कला है जो हमारी आत्मा तक पहुंचती है और इसमें सद्गुणों का प्रेम उत्पन्न करती है। इसके बाद हम देखते हैं कि दूसरा, विभिन्न धर्मों में कि सभी धर्मों का सामान्य उद्देश्य मनुष्य जीवन को पूर्ण शांति प्रदान करके उसकी आत्मा का उत्थान करना है और यह कार्य संगीत करता है। शांति प्रदान करने के लिए संगीत से अधिक प्रभावशाली साधन हमें नहीं मिल सकता, क्योंकि शांति प्राप्त होने के पश्चात ही आत्मा की उन्नति होती है। इसलिए हम देखते हैं कि विश्व के सभी धर्मों में संगीत का महत्वपूर्ण स्थान रहा है और विशेषकर भारतीय मनीषियों ने परम प्राप्त तत्व की प्राप्ति के लिए योग, जप, कीर्तन, भक्ति आदि के मार्ग को बताया है। केवल हिंदू धर्म ही नहीं हमारा, बल्कि भारत के हमारे सभी धर्मों के मार्ग में हम देखते हैं कि संगीत को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। भले गुरुद्वारों में गुरुवाणी हो, शबद कीर्तन हो, अरदास हो, तो मंदिरों में आरती है, भजन है। इसी तरह मस्जिदों में कव्वाली है, अजान है, तो गिरजाघरों में प्रार्थनाएं हैं। ये सब कुछ सांगीतिक रूप में ही होते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि प्रत्येक धर्म में संगीत ही प्रभु भक्ति का सबसे महत्वपूर्ण और सबल साधन है। तीसरा गुण हम देखते हैं कि संगीत के द्वारा नैतिक व सामाजिक गुणों तथा चरित्र का विकास।
यानी संगीत जो है मनुष्य के नैतिक व सामाजिक गुणों का विकास कर उससे उन्नति की ओर अग्रसर करता है और संगीत जो है मनुष्य का चारित्रिक विकास करने में भी सबसे अधिक योगदान देता है, क्योंकि वो व्यक्ति के जीवन को संतुलन बनाने का कार्य करता है और ये जीवन का जो है ये संतुलन जो है उसे एक संतुलित नागरिक बनाता है। संगीत कला नियमितता, एकता, संतुलन, क्रम, अनुपात एवं अनुशासन से परिपूर्ण है। अब संगीत कला द्वारा संगीत से जुड़े व्यक्तियों को बुराइयों से दूर अच्छाइयों की ओर संगीत जो है अग्रसित करता है। धैर्य, धीरज, शांति, सहनशीलता, भावुकता आदि भावनाओं से जो है मनुष्य को ओतप्रोत करने का कार्य संगीत ही करता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जब व्यक्ति अनुशासित होगा तो संपूर्ण उसका जीवन अपने आप ही उसका चारित्रिक विकास होगा। इसी प्रकार सामूहिक गायन में हम देखते हैं आपस में मैत्री भाव व एकता की भावना का विकास होता है। व्यक्तिगत कलात्मक प्रदर्शन द्वारा भी संगीत संगीतज्ञ में बहुत से गुणों का विकास करता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि ये सारी बातें हम देखते हैं कि संगीत जो है वो मानव को एकता, नियमितता, क्रमबद्धता, आज्ञा पालन, अनुशासन आदि ये सिखाता है और ये सभी बातें मनुष्य के व्यक्तित्व में के विकास में जो है वो सहायक सिद्ध होती है। चौथा जो गुण आता है या चौथा उसका कार्य क्षेत्र है वो देखते हैं कि राष्ट्रीय एकता में संगीत कि शताब्दियों से ये सत्य हम देखते हैं कि ये ये हमको स्पष्ट मिलता है इसका प्रमाण कि संगीत जो है वो मनुष्यों में एकता उत्पन्न करता है और जीवन को सुसभ्य बनाता है। संगीत जो है वो असीमित व अनंत है। भाषा, जाति, रंग और आपसी बैरभाव रुकावटों में इसके मार्ग में कोई भी अवरोध पैदा नहीं हो सकता, क्योंकि वास्तव में जन सामान्य में भी देश प्रेम की भावना को जागृत करने में संगीत का एक महत्वपूर्ण योगदान है। आज के युग में भी हम देखते हैं कि राष्ट्र के रंग में रंगे हुए कितने ही दीवानों ने राष्ट्रीय गान गाकर अपने देशवासियों के हृदय में प्रेम की ज्वालाओं को धधका दिया है। युद्ध में हम देखते हैं कि मोर्चों पर गृह युद्ध आदि ये युद्ध के मोर्चों पर उत्साह वृद्धि के लिए भी विश्व के प्रत्येक राष्ट्र में हम देखते हैं कि सैनिकों को विभिन्न प्रकार के संगीत का प्रयोग उनके लिए किया जाता है। इसी प्रकार हम देखते हैं कि आज भी गणतंत्र दिवस, स्वाधीनता दिवस, शहीद दिवस आदि अनेक अवसरों पर जब हम देखते हैं कि ए मेरे वतन के लोगों, इस तरह के जो हमारी देशभक्ति पूर्वक जो ये वाले गीत हैं देश भावनाओं के, ये हमारी देशभक्ति की भावना को न केवल बल देते हैं बल्कि उन शहीदों की कुर्बानियों को महसूस करा के देश हित में अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए हर व्यक्ति को प्रेरित करते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि संग मतलब संगीत जो है वो राष्ट्रीय एकता में भी बहुत ही सहायक सिद्ध हुआ है। इसलिए इंदिरा गांधी ने कहा था कि भारतीय संगीत सच्चे मायनों में राष्ट्रीय है।
इस प्रकार अगला गुण हम देखते हैं, अगला कार्य क्षेत्र देखते हैं कि भावों की अभिव्यक्ति में संगीत। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि मनुष्य एक भावनाशील प्राणी है, उसके अंदर अंदर में उसके अनेकानेक भाव होते हैं और इनके सूक्ष्मतम भावों को नाद के द्वारा व्यक्त करने की कला सिर्फ संगीत में ही है। मानव मन में उद्वेलित भावनाओं की सफलतम अभिव्यक्ति संगीत द्वारा ही संभव है। जहाँ हम देखते हैं कि शब्द लौकिक भाषा की गति अवरुद्ध हो जाती है, वहीं संगीत की दिव्य भाषा का जन्म होता है। इस प्रकार भावों की अभिव्यक्ति का भी सबसे सशक्त माध्यम जो है संगीत है। और संगीत व भावों का परस्पर एक घनिष्ठ संबंध है, क्योंकि यदि कोई मनुष्य दुखी या उदास है तो स्वतः ही उसके मुख से करुण भावपूर्ण गीत स्वर निकलते हैं। इसके विपरीत यदि किसी व्यक्ति के हृदय में सुखद भाव हो रहे हैं तो वह संगीत की लय के साथ साथ झूमने लगता है। तो इस प्रकार जो है व्यक्ति के अंदर की जो भावना है उसकी सबसे अभिव्यक्ति का जो सबसे सबल माध्यम है वो संगीत ही है। तो इस प्रकार अनेक उसके कार्य क्षेत्र हैं। अब इसके अन्य कार्य क्षेत्रों के बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। Thank you.